इडी-CBI अरेस्ट ना करे और जहापना शाजहान शेक भाईजान तीहार में न लेकर उनको न ले जाए इसलिए बंगाल पुलिस ने उसको अरेस्ट किया पच्वानवे दिन 55 डेज लग गया उनको गिरफतार करने में क्योंकि वो कहा है कहा वो ऑपरेट कर रहे हैं कौन से इलाके में उपरेट कर रहे हैं यह पश्चिम बंगाल के पुलिस संदेश खाली के जो स्थानिय प्रसाशन यह इनको मालूम था और यह सब जानते हैं संदेश खाली के जो महिला है जो पीडित एक दम तरासित जो महिला है वो बार बार कह रहे हैं कि अगर पुलिस अरेस्ट नहीं कर रहे हैं अगर पुलिस कहता है कि साजाहान शेक कहा है उनको मालूम नहीं है वो हमें बताए हम दो मिनिट में साजाहान शेक कहां शुपा हु South Bengal Range के ADG सुप्रतिम सरकार जाते हैं वहाँ, स्थानिय पुलिस और प्रशासन जो है ये आम जनता को धमकाने में और डड़ाने में लगे थे और जनता जब वहाँ विशेश करके महिला उनका जमीन जब्द किया जाता है, शाजान शेक ले लेता है, वो बिना बोल के जमीन ले लेते हैं, कुछ कारवाई नहीं, कुछ कागजात नहीं, अपना इमारत वहाँ खड़ा कर देते हैं, पुलिस तब चुप रहते हैं और ये अभी डेरिक ओब्रायन को ये प्रशन करना चाहिए, कि महिला वहाँ जब कहते हैं, जाकर पुलिस के यहां F.I.R. दर्ज करने के लिए जाते हैं, पुलिस क्या कहते हैं उनको, अरे ये F.I.R. फ.I.R. छोड़िए भाईजान से जाकर तोड़ा आप लोग सुल्टा लीजे विशे, बात कर लीजे विशे, इसको डेरिक ओब्रायन, पहले तो डेरिक ओब्रायन संदेशकाली कहा है, गिया है कि ने, वो ही मेरा प्रशना है, दूसरा है कि ये बात क्यों नहीं निकल क्या रहा है, पुलिस ने अरेस्ट किया कोट के दवाव से, क्योंकि कोट न इसलिए बंगल पुलिस ने उसको अरेस्ट किया क्यूंकि इतना कुछ जानता है इतना कुछ वो पार्टी नेत्रित्व के साथ एकदम उच्चस्तर सरवच्चस्तर में ये एकदम से उसका साढ़ गाठ है कि किसी हालत में त्रिनमुल कॉंग्रेस के ममताव बैनर जी नहीं चा एकदम तो यही बात है कि पुलिस ने अरेस्ट किया पर जो मामला जिस सेक्शन के अंतरगत उसके खिलाब दायर किया गया दर्ज किया गया उसमें लैंड ग्रैबिंग नहीं है उसमें रेप मुलेस्टेशन नहीं है सबसे ऐसा ऐसा दर्ज किया गया ऐसे ऐसे सेक्शन के अंतरगत जो कि एकदम से बहुत ही बहुत सौफ्ट सौफ्ट सेक्शन है तो यह प्रश्ण त्रिनुमूल कॉंग्रेस या प्रश्ण बंगाल पुलिसी इसका उत्तर देना क्यूंकि वहां महिलाए भड़क गए विशेश करके दो कारण के लिए एक तो है गरीब एकदम गरीब तपके के लोगों का वहां क्रिशक जो है उनका जमीन हरपा है और सौ सौ एकर जमीन कई लोगों का बरबाद किया है वो हरप के दूसरा है महिलाओं के उपर अत्याचार महिलाओं को शोशन करना यह किया है उसके सारा इसको कैसे मालूम है वो तो किसी सरकार का हिस्सा नहीं है यह सब बेतुकी की बात है She is just divert करने की कोशिश कर रहे है प्रधान मंत्री जी महिलाओं के लिए महिला साशक्तिकरन के लिए हर स्तर पे गैस से शुरू करके आवास आवास से शुरू करके पानी हर स्तर पे एकदम सारे सेक्शन विशेश करके जो एकदम से marginalized section के महिला है उनके लिए जो किया है पिछले 10 साल में ये सब जानते हैं, सब देखते हैं, ममता बैनर जी का एक खासियत है, उनका बहुत बड़ा एक उनका क्वालिटी है, और वो क्वालिटी उन्होंने पिछले 40 साल से आजमाया है, मुझे लगता है बंगाल की जनता अभी समझने लगा ह वो एकदम दिन दहाडे, आँक खोल के, इतना ज्यादा जूट बोलती है, ये जूट बोलने का टिकनीक मास्टर उन्होंने ही किया है, पर अभी जनता वो जूट को पहचानना है